हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। <clears throat> दोस्तों, आज हम बताने वाले हैं आपको कि जो डेली इनकम वाली कंपनी होती है ना, जिसमें जिसमें हम 700, 800, 2000, 3000 रुपये इन्वेस्ट करते हैं, फिर हमको डेली इनकम मिलता है पचास रुपये, पच्चीस रुपये, तीस रुपये, बासठ रुपये, पैंसठ रुपये, एक सौ एक रुपये या ऐसा डेढ़ सौ रुपये रोज़ मिलता है, महीने तक, पंद्रह दिन तक, दस दिन तक, पैंतालीस दिन तक, है ना। ऐसी कंपनियों के बारे में आज हम बताने वाले हैं, वो पूरी तरह फ्रॉड हैं। अगर आप इन कंपनियों में इन्वेस्ट कर रखे हैं, थोड़ा बहुत ही कर रखे हैं, दो चार सौ, पाँच सौ, हज़ार रुपये, तो ठीक है, लेकिन अगर आप इससे ज़्यादा इन्वेस्ट करोगे तो आपके साथ फ्रॉड हो जाएगा। आज उन्हीं कंपनी को नाम हम बताने जा रहे हैं आपको, उन दस कंपनी के नाम आपको बताएँगे जो फ्रॉड हैं, उनसे आप सभी को बचना चाहिए, अधिक अमाउंट आपको इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए। और सबसे बड़ी बात आज की इस वीडियो में हम जो बात करने वाले हैं वह यह है कि हम अगर कोई कंपनी है तो उस कंपनी में इन्वेस्ट ज़्यादा अमाउंट में कैसे करें जिससे हमारा फ्रॉड भी ना हो, हमें प्रॉफिट प्रॉफिट हो, ऐसे करके कई दिनों तक मिलता रहता है। ठीक है, अब हम बात करेंगे कि इन कंपनियों की कौन-कौन सी कंपनियां हैं जो फ्रॉड कंपनियां हैं। जी हाँ, फ्रॉड कंपनी है, उनमें कंपनियों में आप कभी इन्वेस्ट ना करें। दस कंपनियों के नाम हम आपको बताने जा रहे हैं। और दूसरी बात हम इस वीडियो में ये करने वाले हैं कि अगर हम कैसे पहचानें कि ये कंपनी कितने दिन के बाद भाग जाएगी। देखो ये, ये तो कंफर्म है कि ये कंपनी भाग जाएगी, लेकिन कितने दिन बाद, इसकी एक पहचान होती है दोस्तों कि कंपनी इतनी तारीख तक मार्केट में रहेगी और इसके बाद आपके साथ फ्रॉड हो जाएगा। तो आपको उससे पहले कितना अमाउंट इन्वेस्ट करना चाहिए और पहचान क्या है कि हम कैसे पहचानें कि इस कंपनी को इतनी डेट तक रुकना है। जैसे आज आपने ज्वाइन किया, यानी मान लीजिए आज सत्रह मार्च है, आपने ज्वाइन किया, तो मैं बता दूंगा कंपनी को देख के कि ये अठारह अप्रैल तक, अठारह मई तक कंपनी रुकेगी और उसके बाद आप भाग जाएगी और आपके साथ फ्रॉड हो जाएगा। तो पहचान भी बता दूंगा मैं आपको इस वीडियो में, इसलिए आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। तो सबसे पहले मैं बात करने वाला हूं कि वो कौन-कौन सी कंपनियां हैं जिनको हमें बचना चाहिए, इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए। और अगर करें अभी इन्वेस्ट तो पहचाने कैसे कि ये इतने दिन में ज़रूर ज़रूर भाग जाएगी, ये दस दिन बाद ज़रूर भाग जाएगी, ये कैसे पता करें। तो सबसे पहली कंपनी का नाम है K G F, G R A, F C B, wine, साब, ठीक है, और ये है स्टने-, स्टनेली और स्मार्ट एरा, वायरपूल, बेनली। ये आठ नौ कंपनियां हैं दोस्तों। आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और कोशिश कीजिए कि हमें इन कंपनियों में इन्वेस्ट ना करना पड़े। अगर आप इन्वेस्ट करोगे तो आपके साथ फ्रॉड हो जाएगा। अब मान लीजिए कि कोई कंपनी आई, इनके का, इन कंपनियों में तो आप देखो बिल्कुल भी इन्वेस्ट ना करें, एक रुपये भी इन्वेस्ट ना करें। ये कंपनियाँ, कुछ कंपनियाँ इनमें से बंद हो गई हैं और कुछ कंपनियाँ चल रही हैं जो कि इस महीने के एंड तक 30 मार्च तक कंपनियाँ जो भी चल रही हैं इनमें से वायरबुल चल रही है, मुझे पता चला है के जी एफ चल रही है, ठीक है, और दो चार कंपनी और पता चला है कि ये मार्केट में है। इसके अलावा अगर और भी हैं, इनके अलावा एफ सी बी, बाइन और साब, स्टैनली, ये कंपनियां भी हैं अगर मार्केट में, वो 30 मार्च तक बंद हो जाएंगी और आपके साथ फ्रॉड हो जाएगा, इसलिए इन कंपनियों में इन्वेस्ट ना करें। अब मान लीजिए कोई कंपनी नई आई, कोई एक कंपनी आई D G A P I, D G P I, ठीक है, अगर वो कंपनी मार्केट में आती है तो हम कैसे पहचानें कि ये कंपनी कब आई? तो दोस्तों कंपनी उसका एप्लीकेशन जो होता है वो इंस्टॉल कर लोगे आप तो उसमें लिखा होता है कि ये इतनी डेट को लॉन्च हुआ है एप्लीकेशन, ठीक है। अब अगर वो दो चार दिन ही हुए हैं उस एप्लीकेशन को लॉन्च हुए, तो आप मान के चलिएगा कि ये कंपनी 30 से 35 दिन मार्केट में रहेगी, ठीक है। आप इन्वेस्ट कर सकते हो, आप ज़्यादा अमाउंट भी अगर करना चाहो तो कर सकते हो 30-35 दिन तक, ठीक है, रहेगी मार्केट में। और अगर कंपनी 20 दिन से ज़्यादा पुरानी हो गई है तो भैया बिल्कुल भी इन्वेस्ट ना करें, ठीक है। अगर करना है तो चार पाँच सौ रुपये इन्वेस्ट कर सकते हो 20 दिन पुरानी कंपनी में, ठीक है। इससे ज़्यादा ना करें, दो हज़ार, तीन हज़ार, पाँच हज़ार रुपये इन्वेस्ट ना करें, आपके साथ फ्रॉड हो जाएगा, ये कंपनी चली जाएगी। कंपनी मार्केट में रुकती है ज़्यादा से ज़्यादा 20 दिन, 20 दिन बाद कंपनी कभी भी जा सकती है, कोई गारंटी नहीं है कि ये 30 दिन बाद जाएगी या 35 दिन बाद जाएगी, ठीक है। कंपनी की बस यही पहचान है कि अगर कंपनी दो चार दिन ही लॉन्च हुए हो, हुए हैं तो वो 20 दिन तक तो रुकेगी रुकेगी, 20 दिन में वो इतना पैसा नहीं ले पा, इकट्ठा नहीं कर पाते हैं, इसलिए 20 दिन तो मार्केट में कंपनी रहते ही रहती है और 20 दिन बाद कभी भी जा सकती है, ठीक है। तो आप उसका एप्लीकेशन, एप्लीकेशन जो है वो इंस्टॉल करें और गूगल पे इंटरनेट पर सर्च करें कि ये कंपनी कौन सी डेट को लॉन्च हुई है, क्या ये 15 मार्च को लॉन्च हुई है या 17 मार्च को हुई है। तो अगर 17-15 को हुई है, 10 मार्च को हुई है, तो मान लीजिए कि ये कंपनी इस, इस महीने तो रहेगी। अगर 10 मार्च को कोई कंपनी लॉन्च होती है तो 30 मार्च तक रहेगी, आप इन्वेस्ट कर सकते हो और आपको डेली इनकम जो मिलती है वो मिल जाएगी आराम से, आपका इन्वेस्टमेंट निकल जाएगा और प्रॉफिट भी हो जाएगा, ठीक है। तो सोच समझ के इन्वेस्ट करें, इन कंपनियों के नाम मैंने बता दिए हैं। और अब बात करते हैं सबसे महत्वपूर्ण बात कि यदि आप शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करते हो तो SEBI registered Trader जो होते हैं उनसे ही सलाह लें, और वो उसमें प्रोफेशनल होते हैं, प्रोफेशनलाइज्ड होते हैं, इसलिए SEBI registered ट्रेडर्स जो होते हैं उनसे ही सलाह लें। वो बताएं कि इस कंपनी में इस कंपनी के शेयर खरीदिए और इनका स्टॉप लॉस इतना लगा लीजिएगा और ये इतना जा सकता है हाईएस्ट, तो उनसे ही सलाह लें, ठीक है। अब बात आती है कि ये SEBI registered जो Trader होते हैं, जो ट्रेडिंग करते हैं, Trader हैं, भारतीय सरकार द्वारा जो registered Trader हैं, वो मिलेंगे कहाँ पर? तो दोस्तों मैं बता दूं आपको कि मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर ले चलता हूं। मेरा जो टेलीग्राम चैनल है वहां आपको ले चलता हूं, वहां से आपको एक एक जानकारी हम बता देंगे, ठीक है। ये है मेरा टेलीग्राम चैनल, ये मेरा टेलीग्राम चैनल है और इस टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन करिएगा। सबसे पहले मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने के बाद आपको यहाँ पर लिंक जो मिलेगी, ठीक है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी और कमेंट बॉक्स में भी मिल जाएगी। SEBI registered लोगों, SEBI registered जो लोग हैं ना, उन जो प्रोफेशनल है, तो जो भारत सरकार ने उन्हें SEBI registered घोषित कर रखा है, बना रखा है, ठीक है, वो लोग आपको मिल जाएंगे। उनका टेलीग्राम चैनल का लिंक <coughs> मेरे इस टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, आप देख सकते हो ये उसी का है, ठीक है, ये उसी का चैनल है, टेलीग्राम वालों का ही चैनल है जो मैं अपने telegram group पर डाल रखा है। जो भी यहाँ से ज्वाइन करेगा तो उनके चैनल पे पहुंच जाएगा। वो लोग बताते रहते हैं, ठीक है, वो लोग ये बताते रहते हैं कि कौन सा शेयर कब तक खरीद सकते हैं, ठीक है, कितने दिन के लिए खरीद सकते हैं और हमें कितने पे खरीदना चाहिए, ठीक है। ये देखिएगा, एक एग्जांपल दे दूं, इन्होंने बताया है, ये उनका ही चैनल है, ठीक है, ये देखिएगा, इन्होंने बताया है कि इक्विटी जो होता है, इक्विटी शेयर ट्रेडिंग होती है जो, उसमें इन्होंने बताया भारती एयरटेल का शेयर खरीद लो, ठीक है, बारह सौ बीस रुपये पर एंट्री कर लेना आप, और टारगेट पहला रहेगा तेरह सौ अट्ठाईस दशमलव दो रुपये का, ठीक है, एक मंथ के अंदर तेरह सौ अट्ठाईस रुपये तक जा सकता है, और स्टॉप लॉस लगा लेना ग्यारह सौ पचास पे जब आए तो आप उनको एग्जिट कर देना या सेल कर देना, ठीक है। ग्यारह सौ पचास से ज़्यादा माइनस में मत जाना, ग्यारह सौ पचास रुपये का स्टॉप लॉस लगा के आप एग्जिट कर जाना, ठीक है। और एक महीने के अंदर तेरह सौ अट्ठाईस रुपये का टारगेट रखा गया है, और अगर <clears throat> एक महीने के अंदर ग्यारह सौ पचास रुपये होता है तो आप एग्जिट कर जाना, ठीक है। बारह सौ बीस रुपये एंट्री प्राइस है, आप बिल्कुल आराम से एंट्री कर सकते हो, यानी कि बाय कर सकते हो मार्केट शेयर को। तो ये लोग फ्री में बताते हैं यहाँ पर, ये भारतीय सरकार द्वारा SEBI registered Trader हैं, यहाँ पर फ्री में ये गाइड करते रहते हैं कि कौन सा शेयर कब खरीदना चाहिए, ठीक है। और एक बताया जे एस डब्ल्यू एनर्जी करके, इन्होंने बताया चार सौ पचास से पाँच सौ के बीच में हो तब आप बाय कर सकते हो। पहला टारगेट पाँच सौ बीस रहेगा, दूसरा टारगेट पाँच सौ पचास रहेगा और तीसरा टारगेट छः सौ रुपये रहेगा। एक साल का पीरियड रहेगा, टाइम पीरियड रहेगा एक साल तक, आपको स्टॉप लॉस लगा लेना चार सौ बीस रुपये का, ठीक है। तो ये लोग यहाँ पर ट्रेडिंग बताते रहते हैं कि कौन सा शेयर का आप खरीदना चाहिए, कितने समय के लिए खरीदना चाहिए, कौन सा शेयर कितना टारगेट रहेगा, कब जाएगा, एक महीने में कितना टारगेट रहेगा, ये सारी यहाँ पर अपडेट ये लोग देते रहते हैं। आप हमारे चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगी। वैसे हम मैं गैप अप करके जो इनका SEBI registered जो भारत सरकार द्वारा Trader बन हैं, उनका जो चैनल, यूट्यूब चैनल, वो टेलीग्राम चैनल है, उसका लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। आप ज्वाइन कीजिएगा और फ्री में टिप्स लीजिए और अपने जो आपकी शेयर मार्केट की नॉलेज है, ट्रेडिंग की नॉलेज है, उसको इम्प्रूव कीजिए और अच्छा खासा अर्न कीजिएगा। चलो मिलते हैं अगली एक और नई वीडियो के साथ, जब तक कि नमस्कार, धन्यवाद।